हेलो दोस्तों, मेरा नाम है धीरेन्द्र, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल पे। आज की वीडियो में हम समझने वाले हैं need of cost accounting, limitations of financial accounting, कि मतलब कि क्यों cost accounting जरूरत पड़ गई थी और cost accounting क्यों आया। तो सारे पॉइंट्स को डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में, और चलिए स्टार्ट करते हैं बिना कोई देरी। सबसे पहले हमारा पॉइंट है financial accounts show only the net results of the business. क्या होता है कि फाइनेंशियल अकाउंट्स में क्या करते हैं कि हम जितने भी profit and loss account balance sheet बनाते हैं उससे क्या पता चलता है कि पूरे साल में हमने क्या किया है। तो नेट रिजल्ट तो बता देता है, लेकिन कॉस्ट कौन बताएगा, एक एक प्रोडक्ट की कितनी कॉस्ट लगी है वो नहीं बताता है ना फाइनेंशियल अकाउंट्स। और लेकिन वो ज़रूरी होता है क्योंकि अगर आपको सेल प्राइस करना है, आपको कुछ कंपैरिजन करना है, वो कैसे होगा बिना कॉस्ट जाने, कंपैरिजन नहीं हो सकता। इसीलिए फाइनेंशियल अकाउंट्स की ये लिमिटेशन की वजह से cost accounting आया। Financial account do not make any difference between direct cost and indirect cost. Financial accounts में कुछ भी लेना देना नहीं है कि भाई डायरेक्ट कॉस्ट क्या होती है, इनडायरेक्ट कॉस्ट क्या होती है, कॉस्ट कितने तरीके की होती है, उसमें से सिर्फ टोटल एक्सपेंस लिख देते हैं हम। लेकिन यहाँ पर cost accounting बहुत ज़्यादा लेना देना है। डायरेक्ट कॉस्ट काफ़ी अलग होती है, इनडायरेक्ट कॉस्ट काफ़ी अलग होती है। डायरेक्ट कॉस्ट से काफ़ी चीज़ें पता चलती है कि हमारा प्रोडक्ट की असल में कॉस्ट कितनी है, जो कि इम्पैक्ट डालती है। इनडायरेक्ट कॉस्ट तो होती है जो कि प्रोडक्ट्स का लेना देना नहीं होता। कंट्रोलेबल कॉस्ट क्या होती है, अनकंट्रोल, कुछ भी नहीं होता इसमें लेना देना। इसकी वजह से ही cost accounting की जरूरत पड़ेगी, लेकिन वो बहुत ज़रूरी होता है। उसी की वजह से हम दे सकते हैं कि भाई अगर आपकी डिमांड कम है तो क्या करें उस समय, मेक और बाय डिसीजन लेना है या नहीं लेना, वो सब डायरेक्ट कॉस्ट, इनडायरेक्ट कॉस्ट, ये सबको देखते हैं नजर तभी लेते हैं। इसीलिए cost accounting में ये ज़रा जरूरी होता है और फाइनेंशियल अकाउंट्स ये प्रोवाइड नहीं करता, इसलिए cost accounting ज़्यादा जरूरत पड़ गई थी। Financial account fail to reveal the weak points of the business. Weak point कैसे पता चलेगी? आपने ये तो दिखा दिया पूरे ऑर्गेनाइजेशन में प्रोडक्ट या प्रॉफिटेबल है या नहीं है, लेकिन हर एक प्रोडक्ट कितना प्रॉफिटेबल है वो नहीं दिखाता ना, और वो बहुत ज़रूरी है, वरना आपका लॉन्ग टर्म में बहुत तगड़ा इफेक्ट डालेगा। अगर आपका एक प्रोडक्ट लॉस में जा रहा है और आप सोच लो कि मेरा बिजनेस में बहुत ज़्यादा प्रॉफिट हो गया है, तो उसका कोई भी आपको आगे जाके पता चलेगा कि इन आपकी कितने ज़्यादा बुरी हालत है बिजनेस में। इसीलिए फाइनेंशियल अकाउंट्स ये प्रोवाइड नहीं करता, लेकिन कॉस्ट अकाउंट में तो प्रोडक्ट का ही सारा लेना देना होता है। हर एक प्रोडक्ट की कॉस्ट हमारे सामने आ जाती है, उसकी वजह से हम आसानी से देख सकते हैं कि हमारा कौन सा प्रोडक्ट बेकार परफॉर्म कर रहा है, और उसके साथ तुरंत उसको हटा सकते हैं और आगे जाके बिजनेस हमारा चल सकता है बढ़िया। Financial account fail to help in fixation of selling price. सबसे ज़्यादा यही तो इंपॉर्टेंट होता है, सेलिंग प्राइस फिक्स करने के लिए आपको एक पीस की कॉस्ट कितनी होगी वो पता करना ज़रूरी है, तभी तो आप बता सकते हो ना एक पीस की कॉस्ट पता नहीं है और आपने टोटल कॉस्ट निकाल ली तो क्या फ़ायदा होगा। एक पीस के तो हम प्रोडक्ट बेचते हैं ना, पहले एक पीस की कॉस्ट पता होनी चाहिए, उसके बाद तो हम जो भी आगे जो भी प्राइसेस फिक्स करने हैं वो कर सकते हैं। सेलिंग प्राइस कैसे फिक्स करेंगे आप, एक पीस का सेलिंग प्राइस फिक्स करते हैं ना, इसीलिए फाइनेंशियल अकाउंट में ये पता नहीं कर सकता, इसलिए भाई cost accounting बहुत ज़रूरी है। Financial account fail to provide control on material, labour and other expenses. ये पॉइंट बिल्कुल मिलता जाता है डायरेक्ट कॉस्ट से, क्योंकि cost accounting में हम अलग अलग कॉस्ट बांट देते थे। हमारे बेसिकली तीन तरह की कॉस्ट होती है, मटेरियल, लेबर और जो बाकी बच गई उसको हम अदर में डाल देते हैं। लेकिन कॉस्ट अकाउंट फाइनेंशियल अकाउंट में तो ऐसा नहीं होता था, बस इसीलिए ज़रूरी पड़ेगी financial accounts, sorry cost accounts. Financial account lack to reveal operating efficiency और इनएफिशिएंसी, कि आप ये नहीं पता कर सकते कि हमारा एफिशिएंसी कितनी है, क्योंकि हम सिर्फ क्या करते हैं कि इंक्रीज और डिक्रीज प्रॉफिट से ही फाइनेंशियल अकाउंट में पता कर सकते हैं कि हमारा प्रॉफिट, हमारा बहुत बढ़िया परफॉर्म कर रही है कंपनी या नहीं। लेकिन असल में पता करते हैं कि हम कितनी कॉस्ट को कंट्रोल कर रहे हैं, हमारा वेस्टेज कैसे कंट्रोल हुआ, लेबर की प्रोडक्टिविटी कैसी है, वर्किंग कैपिटल बढ़ रही है, ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि असल में रियल एफिशिएंसी पता चलती है कि इंप्रूवमेंट कहाँ आ रही है ऑर्गेनाइजेशन में। लेकिन फाइनेंशियल अकाउंट्स में ऐसा कुछ भी नहीं होता। कॉस्ट अकाउंट में तो हम मटेरियल का रिकॉर्ड भी रखते हैं, लेबर का रिकॉर्ड रखते हैं, पता नहीं क्या क्या रिकॉर्ड रखते हैं, तो उससे आपको रियल एफिशिएंसी पता चलती है, ना कि फाइनेंशियल अकाउंट में जो कि सिर्फ आप प्रॉफिट को देखते नजर आते हो, वहाँ से कुछ भी पता नहीं चलता फाइनेंशियल अकाउंट्स में। इसीलिए कॉस्ट अकाउंट बहुत ज़्यादा जरूरी पड़ गई थी। Financial account fail to provide comparison of cost of products. Comparison नहीं कर सकते हम, ये आप कि वही चीज़ कि आप हर एक प्रोडक्ट का कंपेयर नहीं कर सकते, हर एक प्रोडक्ट की कॉस्ट नहीं आपके पास, जब कंपेयर कैसे करोगे कि ये इसकी कॉस्ट कितनी है, इसकी कॉस्ट कितनी है, वही मिलते मिलते पॉइंट है बिल्कुल। Financial account lack in performance appraisal. आप परफॉर्मेंस अप्रेजल कैसे करोगे, कर ही नहीं सकते जब तक हर एक डिपार्टमेंट की इन्फॉर्मेशन नहीं होगी भाई इसने ऐसा परफॉर्म किया, क्योंकि कॉस्ट अकाउंट में हम क्या करते हैं कि हर तरह की इन्फॉर्मेशन रखते हैं, ठीक है, अलग डिपार्टमेंट, क्योंकि डिपार्टमेंट की हर एक की आपको कॉस्ट निकालनी पड़ती है तो आपको हर चीज़ का रिकॉर्ड रखना पड़ेगा ना, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट कैसे परफॉर्म कर रहा है, मार्केटिंग कैसे कर रहा है, तो कि हर एक की कॉस्ट चाहिए आपको। इसीलिए परफॉर्मेंस अप्रेजल भी हो जाती है साथ साथ में, क्योंकि जब कॉस्ट निकालेंगे तो उनकी परफॉर्मेंस चेक हो जाएगी, तो वहाँ से हमारा रियल एनालिसिस होता है। लेकिन प्रॉफिटेबिलिटी या फाइनेंशियल अकाउंट्स में ऐसा कुछ भी नहीं होता, ये बहुत ज़रूरी होता है फाइनेंशियल अकाउंट्स या कॉस्ट अकाउंट्स में। Financial account fail to analyse losses. Losses असल में पता नहीं चल सकते क्योंकि लॉसेस वही चीज़ है, बिल्कुल मिलता जुलता पॉइंट है जो हमारा वो थे कि हमारा असल में लॉसेस कहाँ कहाँ हो रहे हैं, वो सिर्फ कॉस्ट अकाउंट में बदलते हैं।
Financial accounts fail to keep proper records regarding use of machinery. Machinery का रिकॉर्ड कॉस्ट अकाउंट्स में रखना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि उसमें बहुत सारी चीज़ें कॉस्ट निकालने के लिए नहीं, सिर्फ बाकी चीज़ें भी रखने के लिए काम आती है। जैसे कि आपको स्क्रैप वेस्टेज कितना हो रहा है, आउटपुट कितना बना, ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती है जो असल में कॉस्ट निकालने में मदद तो करती ही करती है, लेकिन उनके साथ में परफॉर्मेंस पता रहती है। तो फाइनेंशियल अकाउंट्स में ऐसा कुछ नहीं होता कि मशीनरी कैसा परफॉर्म कर रही है, कि उसका एडल्ट टाइम कब होता है, कितने घंटे काम करना चाहिए। ऐसी कई सारी इन्फॉर्मेशन है जो कि बहुत ज़रूरी है अगर आप एक बिजनेस में हो, प्रोडक्शन कर रहे हो, लेकिन कॉस्ट अकाउंट्स में ही सिर्फ हो पाता है ये, फाइनेंशियल अकाउंट्स में नहीं। Financial account fail to reveal product reveal profit product wise, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आप प्रोडक्ट वाइज कितना प्रॉफिट हो रहा है ये तो पता नहीं कर सकते ना फाइनेंशियल अकाउंट्स में। आपने ढाई लाख का अगर प्रॉफिट कमा लिया, आप सोचोगे बहुत अच्छा है, लेकिन असल में जब पता चलेगा कि एक एक डिपार्टमेंट ने कैसा कैसा प्रॉफिट करा, तो असल में पता चलेगा आपको कि प्रोडक्ट वाइज क्या क्या परफॉर्मेंस हुई। तो आपको लॉस वाले जो पता चलता है, वरना उसमें आपको फाइनेंशियल अकाउंट्स में से टुकड़ों में कोई नहीं बताएगा। वहाँ से फिर आप असल में डिसीजन ले सकते हो कि आप क्या करना है, अब इस प्रोडक्ट को क्लोज करना है या फिर इम्प्रूवमेंट करनी है। ये बहुत ज़रूरी होता है, फाइनेंशियल अकाउंट्स में नहीं होता था, कॉस्ट अकाउंट में ही इसलिए ज़रूरी है। लास्ट पॉइंट है financial account fail in helping decision making. किसी भी चीज़ का आपने डिसीजन लेना है, आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन चाहिए उसके लिए, लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है कॉस्ट।